दोस्तों का welcome है आपके लिए एक नई वीडियो और आ रही है। तो दोस्तों आया हुआ हूँ अपने गांव, तो नाइट का सफ़र था तो बहुत जल्दी हम लोग आ गए हैं। तो कोई बात नहीं, आपको एंजॉय मिलेगा। और गांव में किस लिए आया हूँ, शहर की भाग दौड़ भरी लाइफ और ट्रैफिक का शोर से हम फ्री होके आए हैं अपने गांव। तो वीडियो काफ़ी लंबी होने वाली है, तो दोस्तों ये वीडियो आपको कई पार्ट में मिलेगी। तो गांव के आप भी खूबसूरत नज़ारे का मज़ा लीजिए मेरे साथ। तो दोस्तों आप भी अपने गांव जाया कीजिए, कुछ दिनों के लिए रेस्ट लीजिए और गांव के शुद्ध वातावरण और नेचर से जुड़ी हुई हर चीज़ों का एंजॉय कीजिए। तो दोस्तों हम अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं, आपको कई नज़ारे देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों वीडियो याद रखना, हर पार्ट में बनेगी वीडियो। और दोस्तों हर वीडियो आपको कुछ दिनों बाद मिल जाया करेगी, एक दो हफ्ते के बाद। तो दोस्तों मैं काफ़ी दिन यहाँ पे रुकूँगा, तो आपके लिए बहुत अच्छे अच्छे वीडियो बनाऊँगा, तो आपको भी अपने गांव की ज़रूर याद आएगी ये वीडियो देखने के बाद। तो मेरे पीछे देख सकते हैं ये बांस है, हरा बांस है, तो ये सूखने के बाद कई कामों में आता है, तो आप देख सकते हैं। तो मैं बैक कैमरे से आपको अपने गांव का नज़ारा दिखाता हूं, उसके बाद हमें अपने ननिहाल भी जाना है, तो वहां के भी नज़ारे आपको दिखाऊंगा। तो चलता हूं, आपको बैक कैमरे से नज़ारे दिखाते हैं। तो फ्रेंड सबसे पहले देखिए यहाँ पे बंदर कितने हैं, तो मैं आपको जूमिंग करके दिखाता हूँ, आपको दिखे नहीं होंगे तो देखिए दोस्तों ये बंदर इतने ही ख़तरनाक है कि अगर आप कैमरे से वीडियो बना रहे हैं तो ये सोचेंगे ये कुछ आप खाने के लिए इनको चीज़ दे रहे तो आपका कैमरे ही लेके भाग जाएंगे। तो काफ़ी उधम मचाते हैं ये। और यहाँ के लोग बताते हैं वो अपने कपड़े अगर सूखने के लिए डालते हैं तो ये लोग उनके कपड़े जो होते हैं सूखे हुए वो लेके भाग जाते हैं, उनको कपड़ों को फाड़ देते हैं, मतलब खेलते हैं उन उनके साथ, इनको क्या पता इतना। तो देखिए आपको दिखा रहा हूँ, ये देख सकते हैं आप, ये देखिए ये बंदर है और देख सकते हैं काफ़ी उधम मचा रखा। और जिस जगह अभी मैं बांस के, ये देखिए बांस का ये पूरा पेड़ टाइप में है, ये देखिए झाड़ है कहा जाए तो, ये देखिए बांस कई काम आता है, तो ये देख सकते हैं इस पे। तो दोस्तों ये है देखिए गांव के ऐसे छप्पर होते हैं। तो ये देखिए एक झोपड़ी टाइप में बना रखा है इसको, तो देख सकते हैं आपको ये जो पतेल होती है उसको बुनकर ये छत बनाते हैं। और ये देखिए इसमें ये जानवरों का जो चारा होता है वो सब रखते हैं, जैसे भूसा है और ये बरसीम है। तो ये बरसीम दिखाते हैं किस मशीन से कटती है, ये आपको दिखाते हैं। तो ये देखिए इधर है, चलते हैं लेके, ये सब पुराने ज़माने की चीज़ें हैं। तो अभी भी गाँव में ये चीज़ें चलती हैं। तो ये देखिए, ये है वो मशीन। तो यहाँ पे बरसीम को डाला जाता है और फिर इसको चलाया जाता है हैंडल। ये है इसका हैंडल। इसको कुछ ऐसे चलाते हैं तो ये ब्लेड है, ये ब्लेड इसको काटता है। तो देख सकते हैं, ये ब्लेड लगा हुआ है, ब्लेड यहाँ पे काटता रहता है और काट काट के नीचे गिरता है। तो इसे जानवर खाते हैं, गाय, भैंस जो पाल रखे हैं गाँव में, उनके लिए ये चारा बहुत अच्छा रहता है। तो गाँव में सारा कुछ जो है कि खुद ही करते हैं और घर का शुद्ध दूध, दही और लस्सी मिलता है। तो इधर देखिए ये सब जानवर हैं, चलिए आपको दिखाता हूँ। तो ये देखिए, ये सब जानवर पाल रखे हैं। देखिए वो गाय है, वो उधर भैंस बनी हुई है, वो उधर भैंस है और उधर है। तो मतलब कि शहर में हमको जितना सही दूध दही नहीं मिल पाता है, कहीं ना कहीं उसमें मिलावट होता है पनीर वगैरह पर, जो गाँव में खुद के घर का रहता है तो वो ओरिजिनल रहता है। तो इधर देखिए आपको पेड़ दिखाता हूँ मैं। तो ये जो पेड़ देख रहे हैं ना, ये पास चल के दिखाता हूँ। तो मुझे बताना ज़रूर कितने लोग इसे पहचान गए हैं, कमेंट करना। तो देखिए इस पे ये फ्लावर आ रहे हैं और ये फ्रूट बन रहा है। तो ये है कटहल का पेड़। तो देख सकते हैं कटहल का पेड़ कुछ इस तरह होता है। और इस पे दिखाता हूँ जूमिंग करके जो फ्रूटिंग इस पे स्टार्ट हो गई है। तो ये देखिए वहाँ आप कोने पे देख सकते हैं, वहाँ पे फ्रूटिंग स्टार्ट हो गई है। तो एक से डेढ़ महीना लगेगा तो इस पे बहुत अच्छे से फ्रूटिंग कटहल बड़े बड़े साइज़ के 50-50 किलो के कटहल इस पे लटकेंगे। और ये जो साइड में देख रखे हो ये आम के हैं। तो दोस्तों गांव में आने का कुछ और ही मज़ा है। अगर आप लोग नहीं आ पा रहे गांव तो मेरी वीडियो देख के एंजॉय कीजिए। और बस एक काम कर दीजिए, रेड कलर का जो बटन है उसे क्लिक कीजिए और बेल आइकन को ऑल पे सिलेक्ट कर दीजिए ताकि मैं आपके लिए और भी वीडियो लाते रहूं। तो गांव का यही कुछ नज़ारा है। तो इधर लेके चलते देखिए यहाँ पर बंदर बहुत है, देखिए तो ये देख सकते हैं यहाँ बंदर बहुत है। तो देखिए सब कुछ गांव का नज़ारा है, इतना खूबसूरत नज़ारा है ये। तो आपको खेत में लेके चलता हूँ। तो दोस्तों वीडियो बहुत लंबी होने वाली है क्योंकि मैं अभी और भी जगह जाने वाला हूँ। तो वीडियो में बने रहें। वीडियो आपको एक पार्ट, दो पार्ट ऐसे करके मिलेगी वीडियो। तो इधर देखिए, ये जो हम शहरों में ढूंढते हैं वो चीज़ नहीं मिलती। ये है कंडे होते हैं, ये गाय भैंस के गोबर से जो तैयार किए जाते हैं, तो ये जलाने के काम आते हैं। और इसको अगर हम कुछ दिन के लिए छोड़ दें और इस पर पानी का छिड़काव करते हैं तो इसकी बर्मी कंपोस्ट बहुत अच्छी बनती है जो केचुए डालने के बाद। तो ये सब ऑर्गेनिक चीज़ें हैं और यही खेतों में पड़ती है। तो दोस्तों जानते हैं कि शहरों में ज़्यादातर केमिकल वाली चीज़ें ही आती हैं, तो इसी की खाद यहाँ बनाई जाती है। जैसे कि आप वो कोने पे देख रखे हैं, वहाँ पे जानवरों का जितना जो मटेरियल है वहाँ डाला जाता है, क्योंकि जानवर क्या खाते हैं, घास खाते हैं और घास बरसीम ये सब नेचुरली चीज़ें खाते हैं। तो वो जब उन, उनका जो गोबर निकलता है वो कुछ कंडे बनने के काम आ जाता है और कुछ देखिए वहाँ पे इकट्ठा कर देते हैं। तो वो साल दो साल जब इकट्ठा हो जाता, देखिए वहाँ ढेर बने हुए हैं, तो जब काफ़ी टाइम हो जाता तो उसको उठा के क्या किया जाता है, खेत में डाला जाता है। खेत में डालने के बाद क्या होता है कि जो ऑर्गेनिक जो चीज़ होती है वो मिलती है। तो ऑर्गेनिक चीज़ खाने का कुछ और ही मज़ा होता है। दोस्तों अब तो ज़्यादातर लोग केमिकल वाली चीज़ें डालने लगे हैं। तो आपको अपने खेत लेके चलता हूँ। तो ये देखिए, ये देखिए इधर लगा रखे हैं ये सब्जी। और ये जो आप देख रहे हैं ना सामने, ये हरियाली देख रखे हैं, ये बरसीम होती है, गाय भैंसों के लिए तैयार की जाती है ताकि वो इसे खाएं और अच्छा जो कि उन्हें पोषक आहार मिलता है, जिससे दूध जो है अच्छी क्वालिटी का मिले। तो दोस्तों जानवर जब अच्छा खाएगा तभी उससे अच्छी उत्पादन मिलेगा। और इधर देखिए ये मूली लगा रखी है साइड साइड में, ये मूली लगी हुई है इधर। और इसमें आलू लगा रखे थे, तो आलू अब कट चुके हैं, वो कट सॉरी कह रहा हूँ खुद चुके हैं, खोद के आलू निकाल लिए गए हैं। अब ये खेत खाली हो गया, अब इसमें कुछ और बोया जाएगा। तो इधर देखिए ये तो बरसीम है, मैंने आपको दिखा दिया, जानवरों के लिए है। और उधर लेके चलता हूँ, उधर कुछ सब्जियाँ लगा रखी हैं, तो वहाँ पे आपको लेके चलता हूँ। तो दोस्तों गांव का नज़ारा आपको कैसा लग रहा है ज़रूर एक लाइक ज़रूर कीजिए, ताकि मुझे पता लग सके आपको वीडियो कैसी लग रही है। तो दोस्तों आपको लेके चलता हूँ। तो ये सब इधर आलू लगा हुआ था, इस समय आलू निकल चुका है। और ये देखिए ये मूली यहाँ लगी हुई है, ये देखिए ये मूली है। तो अभी मैं इसको नहीं छेड़ूंगा।
हालाँकि एक पूरा खेत जो है हमारी है तो यहाँ पे लोग खेती करते हैं और हम आते हैं साल दो साल में एक बार आते हैं कुछ दिनों की छुट्टियाँ लेके, ताकि ड्यूटी करते करते, जॉब करते करते थक जाते हैं। तो ये देखिए, ये है, इसे बोलते मेथी, ओरिजिनल मेथी बोलते हैं इसे। आप अपने घर में पता कीजिए, अगर आपको नहीं पता है मेथी, अगर आप गांव में रहने वाले हैं तो आपको पता होगा मेथी किसे कहते हैं। ये है ओरिजिनल मेथी। इसकी अगर पत्ती अगर एक मैं तोड़ता हूँ तो इतनी खुशबू निकलती है और इसकी जब सब्जी बनाई जाती है तो वो पोषक तत्वों से भरपूर रहती है। और इधर देखिए ये पालक है। तो दोस्तों क्या होता है, जब इस पालक को हम काट लेते हैं तो ये फिर से नीचे से ग्रो होना शुरू हो जाता है। तो आयरन का बहुत अच्छा ये स्रोत है। तो ये है पालक। पालक की दाल खाई जाए, पालक पनीर खाया जाए और ऑर्गेनिक है एकदम। तो आप देख सकते हैं इधर पालक लगा हुआ है और इधर आपको लेके चलता हूँ। तो इधर क्या लगा हुआ है, इधर देखिए धनिया लगा रखा है। ये देखिए ये है धनिया लगा हुआ है। इसकी पत्ती, ये देसी धनिया है, काफ़ी अच्छी खुशबू। अगर हम सब्जी में इसकी 10 से 15 पत्तियां डाल देते तो बहुत खुशबू हो जाती है। देसी धनिया, कोई इसमें केमिकल नहीं डाला गया, ना कोई पेस्टिसाइड डाला गया है, सिर्फ ऑर्गेनिक है, एकदम पूरा ऑर्गेनिक से तैयार किया गया है। तो आप देख सकते हैं ये धनिया लगा हुआ है। तो सारे यहाँ पे ज़्यादातर सब्जियाँ खरीदते नहीं है, खुद ही खेत में लगाते हैं। तो दोस्तों आपको मेरी वीडियो कैसी लगी हो इसे लाइक कीजिए और जल्दी आपको एक नेक्स्ट वीडियो मिलता हूँ। channel subscribe करके रखिए क्योंकि अभी गांव की वीडियो आगे और आने वाली है। अभी मैं यहाँ पे और कुछ दिन और गांव में रहूँगा तो और वीडियो आपको आने वाली हैं। तब तक इस वीडियो को देखिए और लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और channel subscribe करके रखिए। नेक्स्ट वीडियो फिर मैं ला रहा हूँ। तो फिर मिलते हैं, बाय बाय।